Hello friends, welcome to Empire Tuition Classes. आज हम बात करेंगे Rohinton Mistry की एक novel Such a Long Journey के बारे में। यह नॉवेल 1991 में पब्लिश की गई थी और इसे बुकर प्राइज के लिए नॉमिनेट भी किया गया था, लेकिन 2010 में इसे यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई के इंग्लिश सिलेबस से ही निकाल दिया गया। तो क्या है इस नॉवेल की स्टोरी, आइए समझते हैं। Such a Long Journey novel में गुस्ताद नोबेल, उसकी फैमिली और खोडादाद बिल्डिंग में रहते लोगों की कहानी है। गुस्ताद नोबेल इस नॉवेल का मेन कैरेक्टर है, वो नॉवेल का प्रोटागोनिस्ट है। गुस्ताद नोबेल एक पारसी है जो बैंक में एज अ क्लार्क काम करता है। वो अपनी वाइफ दिलनवाज और अपने तीन बच्चे सोहराब, डेरियस और रोशन के साथ रहता है। सोहराब गुस्ताद का बड़ा बेटा है, डेरियस उसका छोटा बेटा है और रोशन उसकी नौ साल की बेटी है जो ज़्यादातर बीमार ही रहती है। तो इस तरह दोस्तों गुस्ताद अपनी मिडिल क्लास फैमिली के साथ रहता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, ऐसा नहीं है कि वो पहले से ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हो। एक्चुअली गुस्ताद के फादर की फर्नीचर स्टोर और बुक स्टोर जैसी स्टोर्स थी, लेकिन समय के साथ वो सब ख़त्म हो जाता है। तो इस तरह अब गुस्ताद अपनी मिडिल क्लास फैमिली चला रहा है और अपनी लाइफ में वो कई सारी प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस को फेस करता है जो उसकी लाइफ को एक लॉन्ग जर्नी बना देते हैं। फ्रेंड्स, गुस्ताद का जो बड़ा बेटा है सोहराब, वो पढ़ने लिखने में काफ़ी अच्छा है और उसने अपनी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास भी अच्छे रिजल्ट के साथ पास की है। गुस्ताद भी अपने बेटे के लिए प्राउड फील करता है और अपनी फैमिली के लिए भी सोहराब एक उम्मीद की किरण है। सोहराब की पढ़ाई और मेहनत के चलते उसे आईआईटी यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में पढ़ने का मौका मिलता है, लेकिन सोहराब आईआईटी में एडमिशन लेने से मना कर देता है क्योंकि उसे एक आर्टिस्ट बनना था। दोस्तों, सोहराब का यह डिसीजन गुस्ताद और उसकी फैमिली को अपसेट कर देता है। सोहराब के इस डिसीजन से उसका फादर गुस्ताद गुस्सा हो जाता है और गुस्ताद और सोहराब के बीच में आर्ग्यूमेंट हो जाती है। And at the end of the argument Sohrab घर छोड़ के चला जाता है। अब आगे बात करें तो गुस्ताद का जो बड़ा बेटा है डेरियस, वो एक अच्छा लड़का है। डेरियस की फ्रेंडशिप होती है जैस्मिन से। दोस्तों, जैस्मिन खोड़ादाद बिल्डिंग में रहते मिस्टर रबाड़ी की बेटी है। तो डेरियस और जैस्मिन की फ्रेंडशिप गुस्ताद के लिए एक नई मुसीबत खड़ी कर देती है।
दोस्तों, मिस्टर रबाड़ी, जिसकी पहले से ही गुस्ताद के साथ कुछ ज़्यादा बनती नहीं थी, वो डेरियस और जैस्मिन की फ्रेंडशिप से खुश नहीं था। सो मिस्टर रबाड़ी ब्लेम करता है कि डेरियस उसकी बेटी जैस्मिन के साथ फ्लर्ट करता है और इस बात को लेकर गुस्ताद और मिस्टर रबाड़ी के बीच बहस छिड़ जाती है। इस सब के बीच गुस्ताद को पता लगता है कि गवर्नमेंट ने खोड़ादाद बिल्डिंग के पास की दीवार को तोड़ने के लिए एक नोटिस जारी किया है। सो गुस्ताद एक आर्टिस्ट को बुलाता है और दीवार पे कुछ देवी देवताओं के पेंटिंग्स को बनवा देता है ताकि इन देवी देवताओं के मानने वाले लोग दीवार को बचाने की कोशिश करें। तो गुस्ताद ऐसे ही अपनी लाइफ में प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस को टैकल कर ही रहा था कि उसके आगे एक और बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाती। अब जो ये नेक्स्ट प्रॉब्लम होती है वो होती है गुस्ताद के दोस्त मेजर जिमी बिल बिलीमोरिया की वजह से। दोस्तों, मेजर बिलीमोरिया खोडादाद बिल्डिंग में रहता था और अचानक से एक दिन वो बिल्डिंग से गायब हो जाता है और आज मतलब कि अब गुस्ताद को मेजर बिलीमोरिया का एक लेटर मिलता है और लेटर के साथ साथ गुस्ताद को 10 लाख रुपए भी मिलते हैं। लेटर में गुस्ताद को यह 10 लाख रुपए एक सीक्रेट बैंक अकाउंट में रखने को बोला जाता है। दोस्तों, अब आगे बढ़ने से पहले हम गुस्ताद और मेजर बेलीमोरिया की दोस्ती के बारे में समझ लेते हैं। तो दोस्तों, मेजर बिलीमोरिया एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर है। मेजर बेलीमोरिया को बिली बॉय नाम से भी बुलाया जाता है। कुछ साल पहले अपने बेटे को बचाने की कोशिश में गुस्ताद का एक्सीडेंट हो जाता है। तब उस वक्त मेजर बिली ही गुस्ताद को अस्पताल पहुंचाता है और वहीं से गुस्ताद और बिली एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन जाते हैं। मेजर बिलीमोरिया की कोई फैमिली नहीं है। वो गुस्ताद को अपना छोटा भाई और गुस्ताद की फैमिली को अपनी फैमिली मानता है। अब गुस्ताद अपनी फ्रेंडशिप की वजह से मेजर बिलीमोरिया की बात का इनकार नहीं कर सकता। गुस्ताद 10 लाख रुपए बैंक में डिपॉजिट करने के लिए तैयार हो जाता है। जैसे ही गुस्ताद इस काम को करने के लिए तैयार होता है कि वो नोटिस करता है कि उसके साथ कुछ स्ट्रेंज यानी विचित्र घटनाएं घटना शुरू हो जाती है। गुस्ताद भी अब डर जाता है और वो अपने इस काम में दिनशा जी को भी शामिल कर लेता है। दोस्तों, दिनशा जी गुस्ताद के काफ़ी अच्छे दोस्त हैं और वो गुस्ताद के साथ ही बैंक में काम करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से दिनशा जी की भी तबीयत खराब हो जाती है और कुछ ही दिन में दिनशा जी की मौत हो जाती है।
अब गुस्ताद जाता है मेजर बिलीमोरिया के पास, जो अभी दिल्ली की जेल में है। जब गुस्ताद बिलीमोरिया को मिलता है तब उसे पता चलता है कि मेजर बिलीमोरिया की तबीयत खराब है। बिलीमोरिया गुस्ताद से सभी चीज़ों के लिए माफ़ी मांगते हैं और इन सभी चीज़ों के पीछे जो पॉलिटिक्स है उसके बारे में गुस्ताद को बताते हैं। कुछ समय बाद मेजर बिलीमोरिया की हार्ट अटैक से मौत हो जाती है, लेकिन बाद में गुस्ताद को पता चलता है कि ये कोई हार्ट अटैक से मौत नहीं हुई थी, बल्कि ये एक मर्डर था। नॉवेल के अंत में म्यूनिसिपल के वर्कर्स को दीवार तोड़ते हुए दिखाया जाता है। दीवार पे देवी देवताओं के पेंटिंग्स थी तो इस वजह से वहाँ दंगा हो जाता है और इसी दंगे में तैमूर लंगरा की मौत हो जाती है। दोस्तों, तैमूर लंगरा एक अपाहिज है जो खोदादाद बिल्डिंग में रहता है। वो उम्र से तो बड़ा है लेकिन दिमाग से वो अभी भी छोटा बच्चा है। तो दोस्तों, गुस्ताद तैमूर की बॉडी को उठाता है और उसके अपार्टमेंट में ले जाता है और उसके लिए प्रार्थना करता है। At the end of the novel दोस्तों, खोदादाद बिल्डिंग की दीवार को तोड़ दिया जाता है। घर छोड़ के चला गया सोहराब भी घर वापस आ जाता है और गुस्ताद और फैमिली से मिलता है। दोस्तों, गुस्ताद अपनी लाइफ में कई सारी मुसीबतों और चैलेंजेस को फेस करता है और उसकी लाइफ एक लॉन्ग जर्नी बन जाती है। तो बस दोस्तों, यही थी इस नॉवेल की कहानी। अगर आपको इस नॉवेल की फुल इंग्लिश समरी चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाके इसकी इंग्लिश समरी भी पढ़ सकते हैं। Thank you very much दोस्तों।